सो हेलो लर्नर, आज हम बात करेंगे BCA के बारे में। क्या आप सोच रहे हैं कि आपको 2023 में BCA करना चाहिए या नहीं? तो इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताएंगे BCA के बारे में। अगर आप BCA के बारे में संपूर्ण ज्ञान लेना चाहते हैं शुरू से लेकर के लास्ट तक कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, कैसे आपको जॉब मिलेगी, कैसे पढ़ाई करोगे तीन साल के अंदर, और BCA के ठीक बाद कैसे आपके हाथ में एक ना एक जॉब तो होगा ही किसी ना किसी बड़े सॉफ्टवेयर industry से, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। BCA का मतलब है Bachelor of Computer Applications. ये एक अंडर ग्रेजुएटेड डिग्री है जो कि कंप्यूटर्स और उनके एप्लीकेशंस के स्टडी पर फोकस करता है। इस डिग्री में आपको programming languages, computer hardware, software development, web development और डेटाबेस मैनेजमेंट जैसे सब्जेक्ट्स सिखाए जाते हैं। इंडिया में BCA बहुत ही पॉपुलर कोर्स है। ये कोर्स स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करता है। आप BCA के बाद software developer, web developer, database administrator, system analyst, network administrator और बहुत सारे अलग-अलग रोल्स में काम कर सकते हैं। लेकिन क्या आपको BCA करना चाहिए या नहीं? अ, ये एक बहुत ही पर्सनल डिसीजन है। अगर आपको कंप्यूटर्स और उनके एप्लीकेशंस में इंटरेस्ट है और आप इन फील्ड्स में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो BCA आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आज के टाइम में ना जितना ज़्यादा अच्छा लॉजिकल स्किल्स होगी आपकी, उतना ही बेहतर होगा आपका प्लेसमेंट्स। तो आज के टाइम में अच्छे पैकेज लेने के लिए सिर्फ बीटेक ही ऑप्शन में नहीं है, आप BCA भी कर सकते हैं। परंतु एक बात का ख्याल रखिए, never do BCA because you want to be graduated और आपकी डिग्री अ, अ, का इंतज़ार है आपको, बस कोई काम का नहीं रह जाएगा डिग्री। फिर तो मेरे बहुत सारे जूनियर्स हैं अ, जिनके मैसेज आते हैं कि BCA के बाद क्या करें। लेकिन अगर आपको कंप्यूटर्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बारे में कुछ भी पता नहीं है और आपको ये फील्ड से कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, तो BCA आपके लिए सही डिसीजन नहीं होगा। कुछ पॉइंट्स आपको देने वाला हूँ जो आप ध्यान में रखेंगे तो शायद अच्छी जर्नी रहने वाली है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इस पूरे वीडियो में सबसे पहले बताऊंगा कि फुल स्टैक डेवलपमेंट के बारे में, फिर बताऊंगा कि आपको एक्सपर्ट इन वन फील्ड कैसे रहना है, फिर आपको बताऊंगा कि एटलीस्ट एक मेंटर तो आपको रखने ही रखने हैं, फिर बताऊंगा कि लिंक्डइन का यूज कैसे कर सकते हो अपने BCA के दौरान, फिर बताऊंगा कि आप कैसे एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एक्सपर्ट बन सकते हो, फिर बताऊंगा कि कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग फॉर डीएसए कैसे होगा और BCA के, के लिए इसका क्या इंपॉर्टेंस है, फिर बताऊंगा कि टेलीग्राम का यूज़ कैसे कर सकते हो अपने BCA के दौरान, फिर बताऊंगा कि रेज्यूमे के बारे में, रेज्यूमे कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैंने ये तीन बार रेज्यूमे क्यों लिखा है, रेज्यूमे रेज्यूमे रेज्यूमे, ये कितना ज़्यादा BCA के लिए है और ये कितना हेल्प करेगा आपको जॉब पाने के लिए एज अ कैंपस प्लेसमेंट। आपके हाथ में एक ना एक जॉब तो होगा ही अगर इस वीडियो को लास्ट में लास्ट तक देख लिया तो। फिर बताऊंगा कम्युनिकेशन स्किल्स का क्या इंपॉर्टेंट है कैंपस प्लेसमेंट्स में और इंटरव्यूज़ के दौरान। साथ साथ ही बताऊंगा कि start finding the opportunity, opportunity find करने का सबसे बेस्ट तरीका और सबसे बेस्ट टाइम क्या होता है और कैसे फाइंड करोगे, रिसोर्सेज भी मैंने बताए हैं। फिर बताऊंगा कि एप्टीट्यूड का क्या रोल्स है आपके BCA के दौरान, साथ ही कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के दौरान और प्लेसमेंट्स के दौरान और इंटरव्यूज़ के दौरान भी, और इसके रिसोर्सेज भी मैंने शेयर किए हैं। साथ ही बताऊंगा इंटरव्यू प्रिपरेशन आपका कैसा रहने वाला है, कब से आपको स्टार्ट करनी चाहिए, और साथ ही इंटरव्यू का कितना ज़्यादा प्रिपरेशन करोगे तो आपके हाथ में एक ना एक जॉब होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं फुल स्टैक डेवलपमेंट का। सबसे पहले BCA के दौरान फुल स्टैक डेवलपमेंट का कोर्स कर लीजिए। ये ऑनलाइन कर सकते हैं या फिर आप ऑफलाइन भी कर सकते हो। हाँ, लेकिन फुल स्टैक में भी करोगे क्या? पाइथन में फुल स्टैक डेवलपमेंट कर सकते हो या फिर जावास्क्रिप्ट में फुल स्टैक डेवलपमेंट भी कर सकते हो। आप मीन या मर्न के थ्रू भी जा सकते हो, इट्स अप टू यू. होता क्या है ना, अगर आप फुल स्टैक डेवलपमेंट का सर्टिफिकेशन कर लेते हैं तो आपको इंटर्नशिप की अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है। आज के टाइम में इंटर्नशिप मिलना भी जॉब मिलने के तरह हो गया है। कंपनी में एम्प्लॉयज़ की कमी नहीं है, इसकी वजह से न्यू टैलेंट को हायर कम करते हैं। इसलिए तो 2023 के टाइम में फायरिंग या ले ऑफ दबा के हो रही है। अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ चाहिए तो फुल स्टैक डेवलपमेंट लीजिए। मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि BCA के में बाद में अनएम्प्लॉयड रहते हुए भी, रीज़न ये है कि कंपनी चाहती है कि आपके पास फुल स्टैक डेवलपमेंट होना चाहिए। सेकेंड पॉइंट है एक्सपर्ट इन वन फील्ड। एक फील्ड में एक्सपर्ट बन जाइए, वो वेब वेब डेवलपमेंट हो सकता है, ऐप डेवलपमेंट हो सकता है, डेटाबेस मैनेजमेंट हो सकता है, साइबर सिक्योरिटी हो सकती है, डेवऑप्स हो सकता है, and there are lots of field as well. एक फील्ड में आपका एक्सपर्टीज़ बहुत महत्वपूर्ण है। मैं ये जो रोड मैप दे रहा हूँ ना, सबसे बेस्ट है आईटी फील्ड में रहने के लिए, विदाउट स्पेंडिंग बहुत सारा money in BTech and some other courses. So let's talk about tip number three, and it is at least one mentor. College चाहे जो भी हो, लेकिन एक बात का ध्यान हमेशा रखें कि एक मेंटर हमेशा रखना है आपको फ्रॉम वेरी फर्स्ट ईयर। वो आपके सीनियर हो सकते हैं, वो जिनको जॉब मिली हो, वो आपके यूट्यूब पर फेवरेट प्रोग्रामर हो सकते हैं, जैसे कि Harry, Aman, Shraddha, Love, Anuj and many others. Fourth point है लिंक्डइन। आप अपने फर्स्ट ईयर से ही लिंक्डइन पर ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्शन बना सकते हैं। लोग गलती ये कर देते हैं कि लिंक्डइन को Instagram समझ लेते हैं। लिंक्डइन को Instagram कभी मत समझिए। ये समझ के लड़कियों को पिंग करना और अच्छे व्यवहार ना करना जैसी हरकतें शुरू कर देते हैं, जिसमें आपको पता नहीं चलता कि लिंक्डइन का सही इस्तेमाल कैसे करना है। आप यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हो कि इस as a software engineer LinkedIn का यूज करके कैसे जॉब पा सकते हो, कैसे इंटर्नशिप पा सकते हो, और सबसे बड़ी बात कैसे आप हर वो चीज़ का जानकारी ले सकते हो जो आपके फील्ड में सबसे लेटेस्ट हो और ट्रेंडिंग पर भी। साथ ही पता चलेगा कि आपको हर वो चीज़ जो आपके फील्ड में होता है, आप जिसको फॉलो करोगे वो अक्सर पोस्ट करते रहते हैं। साथ साथ आप प्रोग्रामिंग मीम्स जैसे चैनल को फॉलो कर सकते हो ताकि आपको मीम्स में मीम्स के थ्रू भी रिलेटेबल आइडियाज़ मिलते रहे। मैं एज अ फ्रेशर छः से आठ कंपनीज़ को क्रैक किया था, पता है आपको, from three lakh to twelve L P A, from Credit Suisse to T C S. मैंने लिंक्डइन से बहुत हेल्प ली है, that's why I am suggesting to you as well. मैंने बिहार के काफ़ी सारे दोस्त और जूनियर एज वेल से मिला और उनके यही कंसर्न रहते हैं कि BCA के बाद क्या बात छोड़ो, मैं जो टिप्स दे रहा हूँ ना, ये BCA से पहले और ड्यूरिंग BCA अप्लाई कर सकते हो। तो let's talk about fifth point, expert in one programming language. At least be an expert in one programming language. वो पाइथन हो सकता है, वो जावास्क्रिप्ट हो सकता है, और इसमें काफ़ी सारे मिनी प्रोजेक्ट्स बना सकते हो। उसमें एक्सपर्ट बनोगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा हमेशा से, और साथ ही आप डेवलपमेंट, वेब डेवलपमेंट जैसी चीज़ों में अपनी करियर बना सकते हो। एटलीस्ट कहने के लिए बहुत सारे पॉइंट रहेंगे आपके। Tip number six, competitive programming for DSA. जिस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को आपने सेलेक्ट किया है ना, उसी लैंग्वेज से आपको कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग करना है। अच्छा, कहाँ करोगे? हैकर अर्थ पर या हैकर रैंक पर। आ, आप लीट कोड पर भी कर सकते हो या कोड शेफ पर भी जा सकते हो, और ऐसे ना जाने बहुत सारे हैं। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप हैकर अर्थ या हैकर रैंक के थ्रू जाएं। अच्छे इंटरफेस के साथ साथ अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। सबसे पहले वहाँ जाके आप अपनी अकाउंट बना और जीरो लेवल से क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। अब इसमें भी लोग कुछ मिस्टेक करते हैं कि वो फाइव स्टार तक नहीं पहुंच पाते। तो मिस्टेक नंबर वन, लोग अक्सर टफ क्वेश्चन को सिलेक्ट करते हैं या फिर लेवल टू या थ्री फोर से ही स्टार्ट कर देते हैं, जो कि आपको नहीं करना है। क्वेश्चन सेट करने वाले हमसे ज़्यादा होशियार बैठे हैं ना, तो उनको उनके अकॉर्डिंग चलिए, आपकी डीएसए अच्छी हो जाएगी, क्योंकि कई तरह के लॉजिकल क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे। मिस्टेक नंबर टू, जब सॉल्व नहीं हो पाता है तो गूगल करने लगते हैं, लेकिन ये आपको रिग्रेट होगा इंटरव्यू में, जहां आप एक्चुअल इंटरव्यू दे रहे होंगे। मिस्टेक नंबर थ्री, आप प्रोजेक्ट नहीं बनाते तो रियल प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा? एक या दो प्रोजेक्ट ज़रूर बनाइए। और हाँ, बहुत से लोग सोचते हैं कि ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं वो क्यों बनाऊं, लेकिन मेरे भाई इंटरव्यू में वो आपका लॉजिक देखते हैं कि जो बनाया वो आपको आता है या नहीं, या सिर्फ आपने कॉपी और पेस्ट किया। प्रोजेक्ट इसलिए भी बनाना चाहिए, जब आप कंपनी स्विच करेंगे ना, तो पहली कंपनी में आपने क्या किया ये आप दूसरी कंपनी में नहीं बता सकते, इसलिए बिकॉज इट्स वेरी कॉन्फिडेंशियल ना, तो समटाइम्स वहाँ भी आपके कॉलेज प्रोजेक्ट के बारे में पूछ लिया जाता है। और एक बोनस टिप दूं, प्रोजेक्ट बनाएं तो टीम लीडर ज़रूर बनिए, किस आ, बनने की कोशिश करें, ये एक अच्छा इम्पैक्ट डालता है आपके करियर में जब आप टीम लीडर बनते हो। इसलिए जब आप प्रॉब्लम में फंसें तो अपने सीनियर या दोस्तों की मदद लें, आप आपको भी पता चलेगा कि आपके पास आ, किस लेवल तक के दोस्त हैं। साथ ही व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर एक ग्रुप बना सकते हैं जिसमें अपने दोस्तों को ऐड कर सकते हैं, जिसमें आप अपने आइडियाज़ शेयर कर सकते हैं, अपने क्वेश्चंस को डिस्कस कर सकते हैं कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग से रिलेटेड। इससे आपका डेटा स्ट्रक्चर बहुत बेस्ट होगा, इंटरव्यू बहुत अच्छा जाने वाला है। सेवन पॉइंट है use Telegram. Use Telegram during most of the time. जो फ्री टाइम है, टेलीग्राम का गलत नहीं सही फ़ायदा उठाना सीखिए। बहुत सारे ग्रुप्स या कम्युनिटी है वहाँ पर कोडिंग या प्रोग्रामिंग को लेके, जिसमें हमेशा कोडिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस और नई नई चीज़ें आती रहती है, जिससे आपका माइंड ब्रस्ट अप हो जाता है और आपकी कॉन्फिडेंस होना शुरू हो जाता है। उसमें ग्रुप में पोल और क्विज भी पोस्ट करते हैं लोग, बड़े बड़े प्रोग्रामर्स जो उनकी कम्युनिटी के हैं, जो आपके लिए बेहतर होगा।
They always try to make you so knowledgeable. आपकी यही सेम चीज़ Instagram पे भी कर सकते हो, वहाँ पे प्रोग्रामिंग से रिलेटेड बहुत सारे चैनल को फॉलो कर सकते हो जिसमें रिलेटेबल कंटेंट आपको मिलता रहेगा। सो एट्थ पॉइंट है रेज्यूमे। चाहे जितना ज़्यादा पढ़ लो, रेज्यूमे अच्छी नहीं हुई तो समझ रहे हो ना, अच्छा नहीं होगा, मतलब जॉब नहीं मिल पाएंगी सिंपल वे में अगर बोला जाए तो। रेज्यूमे ही वो क्रिएटिविटी है, आपका वो रिपोर्ट है जो आपके लिए एक डोर क्रिएट करता है, लेकिन उस डोर के अंदर कैसे घुसना है वो नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे। आ, अच्छी रेज्यूमे अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को जन्म देती है, हमेशा ख्याल रखिएगा। आप कैनवा का यूज कर सकते हैं अच्छी रेज्यूमे बनाने के लिए। मैंने भी एक वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से ग्रैब कर सकते हो। ऊपर आई बटन पर भी लिंक आ ही रहा। मेरे पास बहुत सारे रेज्यूमे आते हैं जूनियर्स के, दोस्तों के, यकीन करो वो अच्छा नहीं होता। Most of the time zero percent creativity. तो आप अच्छी टेम्पलेट चूज़ करिए और अच्छी रेज्यूमे बनाइए विथ हंड्रेड परसेंट क्रिएटिविटी। तो नाइन्थ पॉइंट है कम्युनिकेशन स्किल्स। आप मानो या ना मानो, many of unemployed reason is communication skills. आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स ही वो दरवाज़ा है जो आपको कंपनी के अंदर एंट्री करने का मदद करेगा। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि बहुत सारे लोगों का ये कंसर्न है कि BCA के बाद जॉब क्यों नहीं मिलती, तो किस-किस चीज़ों को फॉलो करनी चाहिए लास्ट ईयर में। रेज्यूमे अगर शॉर्टलिस्ट हो भी गया और इंटरव्यू अच्छी नहीं गया तो इसका जिम्मेदारी कौन लेगा? समटाइम्स आपकी कम्युनिकेशन या प्रेजेंटेशन स्किल्स की वजह से भी इंटरव्यू क्रैक कर देते हो, क्योंकि यहाँ वो चीज़ है जो कंपनी नहीं सिखाने वाली। दे एक्सपेक्ट कि आप ये सब आपने कॉलेज में ही सीख रखी है। कोडिंग में दिक्कत हुआ तो वो मैनेज कर देते हैं, क्योंकि आपको प्रेजेंटेशन स्किल्स अच्छी है आपकी, तो कोडिंग करा देंगे वो। कंपनीज भी जाने के बाद तो उनके पास बहुत सारे सीनियर्स होते हैं, केटी देते हैं, आपको नॉलेज देते हैं मीटिंग्स में, तो वो सिखा देते हैं। तो इसी के साथ tenth point, start finding the opportunity. अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो इंटर्नशिप के लिए ही सही, लेकिन रेज्यूमे बना के फाइंड करना शुरू कर दीजिए अपॉर्चुनिटीज़। ये एक दिन में नहीं आती है, इनमें काफ़ी टाइम लगता है और बहुत एफर्ट लगाना पड़ता है, बहुत ज़्यादा रिजेक्शन भी मिलते हैं इसमें। तो आप keep calm and keep fighting. और अगर आपने इंटर्नशिप करी है तो जॉब के लिए फाइंड करना शुरू कर दीजिए। आप लिंक्डइन पर काफ़ी सारे जॉब वैकेंसीज आते हैं, वहाँ पर अप्लाई करने के लिए डेली 10 से 20 कंपनीज में अप्लाई करिए और फीडबैक जो आता है उसको सुधारिए और इम्प्रूव करिए। इलेवेंथ पॉइंट एप्टीट्यूड। अभी से ही अपनी एप्टीट्यूड को आ, साथ सही कर लीजिए। और पता नहीं क्यों, लेकिन अच्छी अच्छी सर्विसेज बेस्ड कंपनी भी, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी भी आजकल एप्टीट्यूड का टेस्ट लेती है। अगर आपको जॉब चाहिए तो एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग अभी से ही प्रिपरेशन कर लीजिए। होता क्या है ना, जब आप लास्ट मोमेंट पर एप्टीट्यूड सीखना शुरू करते हो ना, तो उसमें दिक्कत होती है बहुत ज़्यादा और आप गलती पर गलती करते हो, आपका माइंड कंफ्यूज हो जाता है और आपको जॉब नहीं मिलती है, आपको हमेशा रिजेक्शन मिलता है। तो twelfth point, last but not least, interview preparation.
बहुत सारे लाइव इंटरव्यूज एक्सपीरियंस देखिए यूट्यूब पर, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा बढ़ेगा और साथ ही आप हर दिन बेहतर कर पाओगे। इंटरव्यू से पहले अपने दोस्तों या सीनियर के साथ इंटरव्यू प्रिपरेशन करिए। इससे जो आ, होने वाला है ना वो एक्चुअल में पहले ही फ्रेम्ड हो जाएगा आपके माइंड में। Keep remember, first impression is always the last impression, but sometimes last impression is also the first impression. कभी-कभी हिम्मत मत हारिए, लास्ट तक जाइए। हो सकता है कि कोई लास्ट की चीज़ें अच्छी लग जाए और आपको मौका मिल जाए। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। BCA के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इंडिया में बहुत ही सिंपल है। आपको ट्वेल्थ में ट्वेल्थ क्लास में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और आपके पास होने चाहिए साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स स्ट्रीम में कंप्यूटर साइंस या मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट होना चाहिए। अब बात करते हैं BCA के करियर प्रोस्पेक्टस की। इंडिया में BCA ग्रेजुएट्स के लिए बहुत सारे जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। आप software development companies, IT firms, e commerce websites, banks, insurance companies और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में काम कर सकते हैं। अगर आप BCA के बाद ज़्यादा नॉलेज लेना चाहते हैं तो एमसीए यानी कि मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको कंप्यूटर्स और उनके एप्लीकेशंस के फील्ड्स में इंटरेस्ट है और आप करियर बनाना चाहते हैं तो BCA आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेकिन अगर आपको ये फील्ड से कोई इंटरेस्ट नहीं है तो आप दूसरे कोर्स और फील्ड्स में अपनी करियर बना सकते हैं। अपने दोस्तों को भी ये रोड मैप शेयर करिए तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि आप मुझे भी और अपने दोस्तों को भी सपोर्ट कर पाओगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके पास BCA के बारे में और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो यार मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, see you, bye bye.